इंडियन स्मार्टफोन मार्केट की अगर मैं बात करूं तो अभी upper mid range price segment में गूगल ने भाई एकदम तबाही मचाने की सोच ली है, नया स्मार्टफोन लॉन्च कर दिया है pixel 7a और इसका प्राइस है forty three thousand nine hundred ninety nine rupees. अब इस इसके सेगमेंट में अगर ये फ़ोन टॉप चॉइस बनना चाहता है ना, उससे पहले एक फ़ोन इस फ़ोन का रास्ता रोक रहा है, वो है OnePlus 11R। अब ये फ़ोन कुछ बेहतरीन हार्डवेयर के साथ आता है, बेहतरीन features के साथ आता है। इनफैक्ट इसका जो प्राइस पॉइंट भी है, स्टार्टिंग प्राइस पॉइंट है, वो भी 7a के प्राइस से कम है, thirty nine thousand nine hundred ninety nine rupees. And by the way, ये वीडियो में मैं फुल कंपैरिजन नहीं करने वाला हूँ इन दोनों phones का। इनफैक्ट अगर आप एक कंपैरिजन देखना चाहते हो तो मानस की वीडियो चेकआउट कर सकते हो। उसने pixel 7a का रिव्यू किया था जिसमें उसने इस फ़ोन को 11R से भी कंपेयर करा है, तो वो वाला वीडियो आप देख सकते हो अगर आप इंटरेस्टेड हो। बट इस वीडियो में मैं दोनों phones के बैटरी को कंपेयर करने वाला हूँ, बैटरी परफॉर्मेंस को कंपेयर करने वाला हूँ। तो एंड्योरेंस अगर एक की पॉइंट है आपके लिए जब आप एक नया स्मार्टफोन खरीदते हो और चॉइस आपकी इन दोनों phones के बीच की है, तो डेफिनेटली ये वाला वीडियो आपको खूब सारा हेल्प करने वाला है। नमस्कार दोस्तों, मैं हूं अमन, आप देख रहे हैं Fiiber Hindi। और वीडियो में आगे बढ़ने से पहले subscribe अगर नहीं कर रखा चैनल को तो डेफिनेटली subscribe कर लेना, रेड वाले बटन को दबा देना और बेल आइकन को भी दबाना ना भूलना, जिससे कि हर नई वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। चलिए वीडियो में आगे बढ़ते हैं। तो टाइमर स्टार्ट कर लेते हैं और दोनों ही phones को बूट कर लेते हैं। दोनों phones एकदम साथ साथ भाई नेक इन नेक स्टार्ट होते हैं, तो बहुत ही बढ़िया शुरुआत है। और इस वीडियो के लिए दोनों ही phones 100% चार्ज्ड हैं, 100% बैटरी हेल्थ के साथ आते हैं। ब्राइटनेस और ऑडियो को मैंने 50% पे सेट कर रखा है। डार्क मोड दोनों phones में ऑन है और दोनों ही फ़ोन सेम वाईफाई नेटवर्क से कनेक्टेड हैं। तो जो लोग हमारा battery drain test पहली बार देख रहे हैं उनको बता दूं कि भाई फॉर्मेट क्या है इस वीडियो का। तो हम दो घंटे का यूट्यूब वीडियो प्लेबैक से स्टार्ट करते हैं, उसके बाद करते हैं एक घंटे की ten eighty p video recording, उसके बाद हम करते हैं एक घंटे के सिंथेटिक बेंचमार्क्स, उसके बाद हम एक घंटे की गेमिंग करते हैं और फाइनली हम टेस्ट को एंड करते हैं एक घंटे के सोशल मीडिया ब्राउजिंग के साथ। तो चलिए शुरुआत कर लेते हैं YouTube वीडियो प्लेबैक के साथ। दोनों ही phones की डिस्प्ले के बारे में थोड़ी बात करते हैं। तो Google Pixel 7a में आपको एक छोटी 6.1 इंच की डिस्प्ले मिलती है, जो कि OnePlus के मुकाबले तो डेफिनेटली बहुत छोटी है। तो अगर आप स्मॉलर डिस्प्लेस प्रेफर करते हैं, OnePlus की आपको डिस्प्ले पसंद यहाँ पर नहीं आने वाली, बट मेरे हिसाब से OnePlus 11R की डिस्प्ले बेहतर है। और मैं ये केवल साइज़ की वजह से नहीं बोल रहा, मेरे पास कुछ रीजंस है। तो OnePlus 11R की डिस्प्ले में आपको स्लाइटली शार्पर रेजोल्यूशन मिल जाता है, एक हायर 120 हर्ट्ज रिफ्रेश रेट मिल जाता है, वहीं 7a में आपको 90 हर्ट्ज का रिफ्रेश रेट मिलता है। But more importantly guys, brightness brightness एक की एरिया है जहां पे OnePlus 11R की डिस्प्ले डेफिनेटली बहुत बेहतर है ओवर the Pixel 7a। मतलब अभी भी आप टेबल पे देख सकते हो कि दोनों ही phones को मैंने 50% पे सेट कर रखा है इस टेस्ट के लिए, और OnePlus 11R की डिस्प्ले डेफिनेटली ब्राइटर है यहाँ पर। पर केवल ब्राइटनेस की बात नहीं है भाई, कलर रिप्रोडक्शन हो जाए या बेटर कॉन्ट्रास्ट की बात करूँ या डार्क एरियाज को ना हैंडल थोड़ा बेहतर कर पाता है OnePlus 11R की डिस्प्ले। तो ये सब चीज़ों को ध्यान में रखते हुए मेरे हिसाब से OnePlus 11R की डिस्प्ले डेफिनेटली एक बेटर ऑप्शन है over the Pixel 7a's display. Anyway आगे बढ़ते हैं और फास्ट फॉरवर्ड करते हैं दो घंटे के मार्क पर और यूट्यूब वीडियो प्लेबैक टेस्ट के बाद सरप्राइजिंगली Pixel 7a भाई लीड में है, 91% बैटरी बची इस फोन में। वहीं OnePlus 11R एकदम एकदम स्लाइटली पीछे है 90% बैटरी के साथ। तो चलिए अब रिकॉर्ड करेंगे एक घंटे की 1080p वीडियो और कैमरा स्पेसिफिकेशंस की बात कर लूँ तो Pixel 7a में आपको ब्रांड न्यू कैमरा सेटअप मिलता है। रियर पे 64 मेगापिक्सल का मेन कैमरा है, 13 मेगापिक्सल का अल्ट्रा वाइड एंगल कैमरा भी मिल जाता है। फ्रंट पे 13 मेगापिक्सल का सेल्फी स्नैपर भी आपको मिल जाता है। वहीं OnePlus 11R में आपको तीन कैमराज मिलते हैं रियर पे, 50 मेगापिक्सल मेन, 8 मेगापिक्सल अल्ट्रा वाइड और 2 मेगापिक्सल का मैक्रो। सेल्फीज की बात करूँ तो 16 मेगापिक्सल का फ्रंट कैमरा भी आपको OnePlus 11R में मिलता है। तो इसके अलावा दोनों ही phones 4K वीडियो शूट कर सकते हैं रियर कैमरा से, वहीं Pixel 7a फ्रंट से भी 4K वीडियो शूट कर सकते हैं, वहीं OnePlus 11R 1080p video recording तक सीमित है। तो अगर आप देखना चाहते हो कि भाई कैमरा दोनों phones के एक दूसरे के अगेंस्ट कैसा परफॉर्म करते हैं, तो जैसे मैंने पहले भी बताया, आप मानस का वीडियो देखो। मानस ने Pixel 7a review किया था जिसमें उसने OnePlus 11R के साथ उस फोन को कंपेयर भी करा था, तो वो वीडियो आप देख सकते हो, बट पहले ये वाला देख लेना, उसके बाद जाके मानस वाला वीडियो देख लेना। अभी के लिए तीन घंटे टेस्ट में निकल चुके हैं। OnePlus 11R ने फाइनली लीड ले ली है। 78% बैटरी बचती है OnePlus 11R में, वहीं Pixel 7a में है 70% बैटरी। तो चलिए आगे बढ़ते हैं। अब टाइम है कुछ सिंथेटिक बेंचमार्क्स रन करते हैं भाई। तो हमेशा की तरह गीकबेंच 6 में सीपीयू परफॉर्मेंस टेस्ट कर लेते हैं। And of course OnePlus 11R में आपको स्नैपड्रैगन 8 प्लस जेन 1 की चिपसेट मिलती है। और भाई ये पहला फ़ोन बना दोनों में जिसने पहले टेस्ट फिनिश किया, बेटर परफॉर्मेंस यहाँ पर दी। सिंगल कोर स्कोर में उतना कुछ डिफरेंस नहीं है, मतलब ठीक ठाक डिफरेंस है, ड्रास्टिक डिफरेंस मैं नहीं बोलूँगा पर है जैसे मैंने बोला। बट मल्टी कोर परफॉर्मेंस में यहाँ पे OnePlus 11R क्लियरली भाई डोमिनेट करता है Pixel 7a को। मतलब अगर आप हार्ड हिटिंग टास्क की बात करो, गेमिंग हो जाए या वीडियो एडिटिंग आजकल कर लेते हैं phones पे, वो सब OnePlus 11R पे आपको बेटर स्पीड और रिस्पॉन्सिवनेस देखने को मिलेगी ओवर द Pixel 7a। अब नॉर्मली स्टेज पे मैं नेक्स्ट जो बेंचमार्क रन करता हूँ एंटूटू करता हूँ, but for some reason Pixel 7a पे एंटूटू सपोर्ट मुझे नहीं मिला। मैंने खूब कोशिश करी इंस्टॉल करने की बट नहीं हो पाया, तो उसको स्किप करके मैंने थ्री डी मार्क रन किया दोनों ही phones की जीपीयू परफॉर्मेंस को टेस्ट करने के लिए। और इस वाले टेस्ट में तो भाई और तगड़ा परफॉर्मेंस OnePlus 11R और स्नैपड्रैगन चिपसेट का, मतलब Pixel Tensor G two chipset को तो इन्होंने मतलब नाको चने चबवा दिए। मतलब सबसे पहली बात अगर आप देखो बेंचमार्क टेस्ट में स्लगिश परफॉर्मेंस स्क्रीन पे देखने को मिलेगी, आप वो देख ही सकते हो। और स्टेबिलिटी वाइज भी आप बोलोगे Pixel 7a ने 70.5% स्कोर किया, वहीं OnePlus 11R ने 60.5% स्कोर किया।
पर आप एक चीज़ को डेफिनेटली नहीं इग्नोर कर सकते कि जो एवरेज लूप स्कोर है OnePlus 11R का भाई बहुत ज़्यादा है Pixel 7a के कंपैरिजन में, मतलब मतलब Pixel 7a आस पास भी नहीं आता। तो अगर आप बेटर सस्टेन्ड गेमिंग आउटपुट दोनों फ़ोन में मतलब अगर आप ढूंढ रहे हो तो OnePlus 11R sure shot एक बेटर पिक यहाँ पर रहेगा। फाइनली मैंने सीपीयू थ्रॉटल टेस्ट भी रन किया दोनों ही phones पे और फिर से भाई same story through and through Snapdragon का यहाँ पे जलवा दिखा और ग्राफ में भी आप देख सकते हो Pixel 7a में काफ़ी बुरी थ्रॉटलिंग देखने को मिली। आप देख सकते हो ग्राफ कैसे रेड हो रखा है। Plus average operations per second की भी अगर बात करूँ तो OnePlus 11R का स्कोर भाई बहुत ज़्यादा रहा Pixel 7a के मुकाबले, मतलब कोई कंपटीशन ही नहीं है यहाँ पे। तो एनीवे बेंचमार्क खत्म करते हैं, कुछ चार घंटे बीत चुके हैं टेस्ट में, अब टाइम है गेमिंग करने का। और भाई गेम तो मैंने स्टार्ट कर दी खेलना, मैं भूल गया कि भाई बैटरी लेवल्स भी दिखाने होते हैं, तो थोड़ा सा मतलब चार घंटे के ऊपर OnePlus 11R अभी भी लीड में है, 59% बैटरी बचती है OnePlus 11R में, वहीं Pixel 7a में 54% बैटरी बची हुई है। तो जैसे कि आपने बेंचमार्क्स राउंड में भी देखा, स्टोरी जो है ना भाई असलियत दुनिया की वो भी मतलब एकदम सेम है। मतलब देखो यूजुअल टास्क, जनरल टास्क करते हैं हम phones पे, दोनों ही phones आराम से हैंडल कर पाते हैं। हालांकि जब आप दोनों ही phones पे लोड डालते हो तो वहां पर भाई OnePlus 11R और स्नैपड्रैगन चिपसेट डेफिनेटली सुपीरियर मतलब निकल कर आते हैं। मतलब दोनों ही phones अब आप देख सकते हो कि एसफाल्ट 9 तो काफ़ी स्मूथ चली, स्मूथ फ्रेम रेट्स मिले, पर जब मैं स्क्रीन से भाई इंटरैक्ट कर रहा था, जब मैं टच कर रहा था तो pixel की स्क्रीन काफ़ी गर्म हो रही थी। वहीं OnePlus की स्क्रीन मतलब हल्का फुल्का, मतलब जो लूक वार्म बोलते हैं ना वैसा था, बट pixel की स्क्रीन तप रही थी। तो thermal management definitely OnePlus 11R में मुझे बेटर लगा क्योंकि बेटर ऑप्टिमाइजेशन देखने को मिलती है चिपसेट की। तो उसी के साथ साथ भाई पाँच घंटे पे हम फास्ट फॉरवर्ड करते हैं, OnePlus 11R अभी भी लीड कर रहा है और थोड़ा सा गैप भी मतलब दोनों के बीच में बढ़ गया है। 47% बैटरी बची है OnePlus 11R में, वहीं Pixel 7a में बचती है 40% बैटरी। तो फाइनली हम लास्ट लेग में हैं भाई अपने battery drain test कंपैरिजन में, और अब हम एक घंटे का इंस्टाग्राम रन करेंगे और जल्दी से भाई अब छः घंटे के मार्क पे फास्ट फॉरवर्ड कर लेते हैं, फाइनल रिजल्ट देख लेते हैं। और जैसे कि सबने एक्सपेक्ट किया था, आप भी एक्सपेक्ट कर रहे थे, मैं भी यही सोच रहा था कि OnePlus 11R भाई इस टेस्ट में टॉप पर आता है 38% बैटरी के साथ, वहीं Pixel 7a finish करता है 28% बैटरी के साथ छः घंटों के बाद। स्क्रीन पर एक घंटे बाय घंटे का ब्रेकडाउन है कि भाई कैसे बैटरी ड्रेन हुए दोनों ही स्मार्टफोन्स पे। और जैसे कि आप देख सकते हो Pixel 7a का ना जो मतलब जिस वजह से Pixel 7a हारा है वो है क्योंकि इस फोन में आपको एक छोटी बैटरी मिलती है 11R के कंपैरिजन में। मतलब अगर आप देखोगे ऑप्टिमाइजेशन की बात करूँ तो एक घंटे के वीडियो रिकॉर्डिंग राउंड के अलावा जहां पे Pixel 7a का बैटरी काफ़ी तगड़े तरीके से गिरा था, दूसरे एरियाज में एंड्योरेंस काफ़ी नेक इन नेक था भाई दोनों phones का। इनफैक्ट Pixel 7a का performance YouTube video playback round और बेंचमार्क्स राउंड में बैटरी ड्रेन के मामले में 11R से बेटर रहा। पर वहीं अगर मैं प्योर परफॉर्मेंस की अगर बात करूँ, जैसे कि आपने बेंचमार्क्स राउंड में भी देखा, गेमिंग राउंड में भी देखा, तो यार Snapdragon 8 plus Gen 1 chipset plus OnePlus 11R का कॉम्बो जो है भाई वो डेफिनेटली सुपीरियर है over the Pixel 7a। But yes guys, ये था battery drain test comparison between the OnePlus 11R and Pixel 7a। आपका क्या ख्याल है भाई इस वीडियो में, और क्या आप और भी कुछ वीडियोस देखना चाहते हो, battery drain test देखना चाहते हो, मुझे डेफिनेटली बताओ कमेंट सेक्शन में। इस वाली वीडियो के भी ख्याल डेफिनेटली शेयर करना कमेंट्स में, और मैं जल्दी मिलता हूँ आपसे अगली वाली वीडियो में। Till then take care of yourself and thank you for watching.